है गाइस वेलकम बैग तो आज हमें एक नई सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसमें हम नेक्स्ट येस को समझेंगे और बहुत बेसिक से स्टार्ट करेंगे एडवांस तक जाएंगे और उसमें हम एक प्रुजेक्ट पनाएंगे उसको यूज करके चैट जीपिटी पर लेते हैं इस पूरी सीरीज का क्या होने मला है इसको छोटे-छोटे वीडियो के पार्ट में रखेंगे और इसमें यूज की इस बेसिस पर देखेंगे कि क्या कर सकते हैं तो पहले इंट्रडक्शन रहेगा फिर प्रजेक्ट का जो अबजेक्टिव है वह हम देखेंग और उसको देखेंगे कॉंपधेंट के बारे में भी समझेंगे और उसके बार नेक्स जीस में अप्यक्रण को भी बनाके देखेंगे जो इसका-इडवांस फीचर है इäter कि हम इसमें फी लिख सकते हैं विट यूई वेशिए ये उस सब्स देखेंगे उसको देखेंगे जैसे कि चैट GPT से हम कुछ भी टाइप करते हैं वो कैसे रिस्पॉंट ले के आता है और इसको बाइंड करता है वो सारा कुछ देखेंगे यूज कॉंटेक्स को भी देखेंगे और बहुत सारे इसमें जितने भी और छोड़ी-छोड़ी प्रॉब्लम आती है उस क्लिक करके यहां पर व्यू कर सकते हो यहां पर आपकी यूजर प्रॉफाइल सो अथन्टिकेशन का भी हम देखेंगे और जैसे ही आप कोई मैसेज टाइप कर रहो तो आपको रिप्लाइब भी वो करेगा तो सारा कुछ यह भी बेसिक जो है हमारा डिजाइन है इसको हम स् स्टार्ट से स्टार्ट करते हैं मैं विजो स्टूडियो कोड में आ चुका हूं और अब टर्मिल को ओपन कर लेते हैं और एक पर बनाते हैं यहां पर लिखेंगे एन पी एक्स क्रिएट नेक्स्ट एप लेटिस्ट अभी इसमें और सारे ऑप्शन डाल सकते हैं बट अभी बहुत बेसिक से चलेंगे और देखेंगे कि किस तरीके से यह आप्शन को प्रॉंप्ट करता है तो जैसे ही आप एंटर करोगे यह बोलेगा कि अपना आप का नाम डाल दो टैल्विंट css भी यूज़ करेंगे अलग से बनाने की जरूद नहीं है एप राउटर को यूज़ करेंगे ठीक है और इंपोर्ट जैसे ही करता है वैसे ही करेंगे कि अध्युंट दिपेंदेंसी वह डाउनलोड हो गई अभी कहते हैं हम जो डायरेक्टिक्रीट ट्रेवेस्ट उसमें जाते हैं ठीक है अभी आ चुके हैं अपनी अप्लिकेशन की डायरेक्टिव में next jsGPT अब इसमें क्या करेंगे इसको पहले रन करके देखते हैं इसे जो डिफॉल्ट है पेज स्टार्ट होगा तो अभी क्या करेंगे इसको पूरा हम क्लीन अप करके और फिर अपना उसमें प्रोजेक्ट को एड करेंगे जो इसका में फॉल्ट होता है एप का फॉल्ट होता है ठीक है यह किया करेता है यह जैसे हमारा पहले रॉट लिखते थे वैसा लिकने की जूबक्र नहीं है अभी इसमें जो भी एप फोल्डर अड करोगे उसके बैसिस पर लेगा तो जैसे कि एप है तो इसके डिफॉल्ट जो है पेस्ट जो इसके राउट करेगा अगर आपने इस इस पे किसी और फोल्डर पे जैसे अपका यूजर का बनाना है तो आप एक फोल्डर बनाओगे और उस फोल्डर के अंदर आपको फीज डॉट जैसे डालना होगा तो फिल आटोमेटिकली वह क्या करेगा नेविगे आपको जायाएगा कि किस किस पर एफ्लिके bakा यहां पर ध्यान देने की बात है यही स्वह लिखाइब कर से अंदर फोल्ड़ यहां पर ध्यान दे नहीं वहां याँ आपने किसी और नाम से बनाए जैसे components है और component डाम का बनाया हुआ है तो आपको इसमें एक और add करना पड़ेगा component और उसमें उसके इंदर जीतने भी फाइल है उसको यह apply हो तो इस तरीके से आपको देखना पड़ेगा सबसे पहले अभी जैसे हमारा यह व्यू दिख रहा है इसमें थोड़ी clean up activity कर लेते हैं क्योंकि हमें fresh से start करना सही रहेगा सो पेज में इसने इतना कुछ दे रखाया है तो इसको डिलेट करते हैं कि यहां हमने डिलेट कर दिया है सब्सक्राइब पूरा ब्लैंक आग्या है तो जब भी आपको कोई नेविगेशन बनाना है तो इसमें सेंप्ली क्या करना होता आपको एप के अंदर फोल्डर बनाना होगा जैसे अभी हम चैट के नाम से फोल्डर बनाएंगे तो यहां प है जिसको वह बहां पर डिस्प्ले करता है अब यहां पर फॉंक्शन करेंगे और यहां पर हाई लेटेते हैं सब जैसे ही आप इस पर चैट पर नविगेट करोगे यह आपके पास अवेलिबल होगा और कुछ करने की ज़रूत नहीं है बस आपको एप के अंदर फोल्डर बनाना है उसके अंदर पेस्ड.js बनाना है ऐसे ही आप मॉल्टिपल कर सकते हो अब हम इसको इसके नविगेशन को देख लेते हैं सो हम यहां पर एक लिखेंगे वेल्कम टू को गोडिंग को कीड़ा सम्टिंग एंड एक एक हरफ लगाते हैं नविगेट करने के लिए हमने बोला कि चैट पर जाना है हमें और यहां पर में लिखती है यहां पर कुछ इस तरीके से आपको दिखेगा यहां पर जैसे क्लिक करोगे यह नविगेट कर देगा सो इसमें राउटिंग जो है बहुत ही सिंप्लिफाइड होती है अब क्या करेंगे हम थोड़ा लेयाउट को सही करते हैं और इसके बाद डेसकस करते हैं तो अभी हमार और यहां पर पीजिघ करेंगे अंगर जोड़ जोड़ करेंगे इस तरीके से त्रुक्च ऑब बात कर लेते हैं पेसिकश्ए क्या होते हैं वह स्मॉल यूनिट्स होते हैं जैसे आपको लैगो है लेगो आप जोड़ जोड़के एक पूरा एक स्ट्रक्चर तियार करक्ते ह उसी तरीके से हमें component को बिल्कुल ही छोटा छोटा रखना चाहिए जिससे कि जब यह री रेंडर होता है तो सारे component रहेंगे तो जिसकी requirement है बस वही लोड होगा event basis पर भी उसको हम change कर सकते हैं बट वो अगर एक page पर बड़ा component होगा तो बार-बार वो लोड करने में time ज्यादा लेगा इस पर हम देखेंगे भी किस तरीके से अगर एक छोटा component है उसको segregate किया हुआ है और उसकी requirement लोड करने की नहीं है तो वह किस तरीके से आप optimize कर सकते हो तो आने वाली लोड करने का component बना सकते हो एक अप यूजर जो है इसके लिए component बना सकते हो जो कि बाद में हम देखें किस तरीके से अभी एक साथ में है so component बनाने के लिए components नाम का फोल्डर ही रखते हैं आप कुछ भी नाम देख सकते हो बट जनरली components ही देते हैं because यह Tailwind में भी इस तरीके से configure हो रखा है तो अगर आपको इस तरीके से देना पड़ेगा अधर वाइस दोनों जगर नाम को सबको हटाते जाते हैं सो हिस्ट्री के लिए हमारे पास यहां से section है इसको में लेंगे इस तो दिस और सो कट करेंगे कि यहां पर अपना component बनाते हैं सेम आर एप सी रियक्ट फंक्शन component और यहां पर इसको पीस्ट कर देंगे अब है अब हम component को डिला करें यहां पर हम क्या करेंगे जो कॉम्पोर्णेट है उसको लिखेंगे है पिस्ट्री आप क्यों यहां पर आप देखोंके तो भी एंड भी हो जाता है कि इंपोर्ट हो जाता है चीक है सो चलिए अब देखते हैं यह किस तरीके से अभी देखता है कि हम हिस्ट्री कॉंपोनेंट से रूड कर रहे हैं डाइक्टिव सो हम यहां पर कि अब दाल सकते हैं जिसके बाद यहां पर दो ओप्शन यहां दिखने लगेंगे आपके डवलेपर कॉंसोल में और यहां से हम देखेंगे प्रॉफाइलर को प्रॉफाइलर बेसिकली रिकॉर्ड कर सकता है कि कौन-कौन सा आपको कॉंपोनेंट कब लॉंच हो रहा है कौन स का और दूसरा जो है जो हमने हिस्टरी के लिए कॉंपोनेंट बनाया था वह यहां पर देख रहा है सो सिमलर इसी तरीके से अभी हम सारे कॉंपोनेंट को क्रिएट करेंगे जित्ते भी हैं मॉडल के यूजर के और यहां पर जो मैसेज हैं उसकी और इनपुट को तो इन देख सकते हूं जितने भी है रिक्वाइड कॉंपोनेंट से मैंने वो क्रिएट कर दिया चैट इंपूट चैट मैसेज हिस्टी जो हमने इसके पहले क्रेट किया था मॉडल एं यूजर मेन्यू और इसको मैंने जो हमारा में चैट का पेज है उसमें सारे कॉंपोनेंट को एंड कर दिया यहां पर हिस्ट्री यूजर मॉडल एं यूजर मेन्यू सो अब यहां पर देखते हैं किस तरीके से डिस्पले हो रहा है क्योंकि यह पूरा पेज अभी जो है कॉंपोनेंट से बन रहा है सो इब इंस्पेक्ट करेंगे और यहां पर जाएंगे इस बर इस तरीके से हिस्ट्री मॉडल आपको उपर हाइलाइट भी हो रहा है यूजर मेन्यू चैट मैसेज एंड चैट इंपूट इस तरीके से आपको देख रहा है तो अभी यह सारे जो हैं कॉंपोनेंट से लोड हो रहा है अगर आप रिकॉर्ड की बात करोगे जब प्रोफा आप नहीं आएगा भी बड़ आपको कुछ देखेगा जैसे कि यूजर मेन्यू लोड हुआ है यहाँ पर मॉडल रोड हुआ है तो इस तरीके से आप इसको कम्प्लीट पेज को छोटे छोटे अप कॉंपोनेंट में डिवाइड कर सकते हैं जिससे कि आप पेज लोड को र अब्जेक्टिव कबर किया next.js का structure देखा components को देखा कि किस तरीके से segregate कर सकते हैं so next video बहुत interesting होने वाला है इसमें हम next.js में किस तरीके से server side पे API create कर सकते हैं within your project क्योंकि पहले react में क्या होता था कि हमने अपना front end कहीं और बनाया और back end हम क्या करते थे express में लिखते थे य manage कर सकते हैं और use effects के बारे में भी हम देखेंगे किस तरीके से इसको external calls के लिए हम use करते हैं so फिर मिलते हैं next video में and please don't forget to like and subscribe